ली जा रही है और उसके बाद जो है उस पर जो है कार्रवाई करा के प्रॉपर कार्रवाई कराई जाएगी और इसके बाद जो पॉइंट्स मेडिकल के उठ रहे हैं यहाँ पे जो अनऑथराइज जो है क्लिनिक चल रहे हैं तो उसके विरुद्ध कार्रवाई कराई जाएगी समन्वय डिपार्टमेंट संबंधित डिपार्टमेंट के साथ समन्वय स्थापित करके।
विधायक जी ने कहा है सब पैसा लेते हैं, नीचे से ऊपर तक पैसा चलता है, क्यों सर?
हंड्रेड परसेंट पैसा ही नहीं चलता। हम कहना चाहेंगे कि इतना घिनौना खेल हो रहा है कि उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान में 20 राज्यों का सर्वे इंडिया टुडे ने कराया है।
देखिए Hospital पुलिस का ये अधिकार नहीं है।
Ballia की बेटी की जान चली गई, Ballia की बेटी Hospital में मर गई, क्योंकि Ballia की बेटी गर्भवती थी, उसको बच्चा पैदा होने वाला था, बच्चा सकुशल पैदा भी हो गया। ओवर ब्लीडिंग होने की वजह से किसी Hospital में जाती है, Hospital वाले इतने समझदार हैं, ये Hospital दिखाइए ज़रा, ये Hospital दिखा दीजिए, ये Hospital वाले इतने समझदार हैं, इन्होंने कोई बोर्ड नहीं लगाया है दोस्तों, किसी तरीके के डॉक्टर का नाम नहीं है इस पर, किसी तरीके की डिग्री नहीं लिखी हुई है, ये एक रेसिडेंशियल आवास लग रहा है कि यहाँ पर कोई व्यक्ति रहता है। दोस्तों हम आपको पूरा किस्सा बताते चलें कि आज हूँ मैं Ballia में और Ballia के रसड़ा में हूँ दोस्तों, और रसड़ा में एक बड़ी दुखद घटना घटी है। और घटना ये है दोस्तों कि एक बच्ची, लगभग 24-25 साल की बच्ची, वो गर्भवती थी और एक किसी नर्स के द्वारा या किसी आ, महिला के द्वारा समझा बुझा करके जो है वो एक प्राइवेट Hospital में उसको एडमिट करा दिया गया। वहाँ पर बच्चा पैदा हुआ, सकुशल बच्चा पैदा हुआ, लेकिन तबीयत बिगड़ने पर बाद में उसको एक आ, दूसरे Hospital में भर्ती कराया गया दोस्तों। और उस Hospital में भर्ती कराने के बाद क्या क्या हुआ क्या नहीं हुआ हम नहीं जानते, हम पूछते हैं यहाँ के लोगों से कि क्या हुआ है। कि बच्ची थी?
हाँ साहब।
तो आपका घर कहाँ पर?
पहाड़पुर।
तो आप इसी Hospital में पहले लेके आए थे अपनी बिटिया को?
नहीं।
कहाँ लेके गए?
परमिला में।
अच्छा, कोई प्रमीला करके कोई मिडवाइफ है क्या ये?
डॉक्टर है, वही बच्चा पैदा हुआ।
मिडवाइफ होगी वो, डॉक्टर नहीं होगी।
हाँ।
मिडवाइफ क्लिनिक चलता है यहाँ पर।
हम्म।
तो बच्चा सकुशल हो गया था?
हाँ।
तो उसके बाद क्या दिक्कत हुई?
ब्लड नहीं रुक रहा था।
ब्लड नहीं रुक रहा था।
वही यहाँ रेफर किया।
तो आप इधर क्यों आ गए? किसने बताया आपको यहाँ?
वही भेजा, वही भेजी।
अच्छा, उसी मिडवाइफ ने आपको यहाँ पर भेज दिया और आप यहाँ पर चले आए, फिर क्या हुआ?
फिर अब कल ठीके रहुए, ये बार ले गए जा दवाई कैलन जे पट्टी उट्टी, तो सीरियस वो घर में से आयल है। सुबह हमसे बात भेल है घरे फोन से।
जी जी।
तो ठीक रही है। आ वो थोड़े देर में भी सीरियस कि मऊ लेके जा जा।
जी।
तो मऊ कहाँ वो यही नहीं मर गए तो मऊ कहाँ ले जा जा।
दोस्तों रसड़ा तहसील के सर्किल ऑफिसर हमारे साथ हैं, हम सर्किल ऑफिसर साहब से बात करेंगे कि इस घटना पर पुलिस क्या कार्रवाई करेगी। सर, इस घटना पर पुलिस क्या कार्रवाई करेगी?
ये जो घटना हुई है परिजनों से जो है एक लिखित तहरीर ली जा रही है और उसके बाद जो है उस पर जो है कार्रवाई करा के प्रॉपर कार्रवाई कराई जाएगी और इसके बाद जो पॉइंट्स मेडिकल के उठ रहे हैं यहाँ पे जो अनऑथराइज जो है क्लिनिक चल रहे हैं तो उसके विरुद्ध कार्रवाई कराई जाएगी समन्वय डिपार्टमेंट संबंधित डिपार्टमेंट के साथ समन्वय स्थापित करके।
अधिकारी रसना ने हमें बयान में बताया कि यहाँ पर जो भी Hospital या क्लिनिक अवैध चल रहे हैं, शासन की मंशा के अनुसार हम उस उन पर कार्रवाई करने का प्रयास करेंगे। जितने भी हमारे डिपार्टमेंट हैं हम आपस में सामंजस्य बिठाएंगे और कहीं ना कहीं मुलजिम की गिरफ्तारी हम जल्दी करेंगे और सारी विधि कार्रवाई पूरी की जाएगी, इसमें किसी तरीके का कोई संदेह नहीं है। दोस्तों, Ballia में हुई इस दुखद घटना पर हमारे साथ हैं पूर्व विधायक राम इकबाल सिंह जी। हम थोड़ी सी इनसे बात करने का प्रयास करते हैं। सर, क्या कहेंगे इस घटना पर?
ये घटना इतनी हृदय विदारक है
जी।
जिसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है। और
जी।
सरकार कोलैप्स है। हमने अनेकों बार लड़ा, हमने इस प्रदेश की जो स्वास्थ्य की व्यवस्था है उसमें भी Ballia की सबसे फीसदी एक पूरे तहसील में एक भी सर्जन लेडीज डॉक्टर नहीं है। एमबीबीएस डॉक्टर ऑपरेशन करने के लिए अलाउ नहीं होता है, कोई सर्जन नहीं है। ये मौत के हवाले छोड़े हुए हैं लोग। सीएमओ जितने भी ये प्राइवेट अस्पताल चल रहे हैं और रसड़ा का अधीक्षक ये महीना लेते हैं इनसे। क्यों झोला छाप डॉक्टर, ठीक है हमें डॉक्टर नहीं उपलब्ध हो रहा है, कहीं लेकर जाते लोग, लेकिन झोला छाप डॉक्टर को ये सुविधा क्यों ये लोग दिए हुए हैं? और हर चट्टी पर पांच दुकान चल रही है झोला छाप की, जो मनुष्य का कत्ल कर रहे हैं। माफिया ही कत्ल ही नहीं है जिन पर बुलडोजर घूम जा रहा है, घूमे, लेकिन जो निरपराध को फंसा करके अपने हत्या कर रहे हैं, इन पर भी वो बुलडोजर चलना चाहिए। इनको 302 में बंद करना चाहिए। और सीएमओ और सीएमएस जो यहाँ अध्यक्ष हैं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के, दोनों पर हत्या की षड्यंत्र का एफआईआर होना चाहिए।
विधायक जी ने कहा है सब पैसा लेते हैं, नीचे से ऊपर तक पैसा चलता है, क्यों सर?
हंड्रेड परसेंट पैसा ही नहीं चलता। हम कहना चाहेंगे कि इतना घिनौना खेल हो रहा है कि उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान में 20 राज्यों का सर्वे इंडिया टुडे ने कराया है। स्वास्थ्य की स्थिति क्या है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश 20 राज्य में उन्नीसवां स्थान पर है और एजुकेशन में अठारहवां स्थान पर है। लेकिन झूठ की मार्केटिंग हो रही है। थोड़े दिन पहले माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी जब हुए तो बहुत जगह जगह छापा डाले और सारे स्टोरों में एक्सपायरी दवा मिली, अस्पतालों में मिली, जनता को नहीं दी जाती है, जनता को मेडिकल स्टोर पर पर्ची लिखकर भेज दिया जाता है। सरकार के संज्ञान में अपराध हो रहा है, ताकि अगर दवा से दुकानें खरीद, दवा की दुकानों से दवा पेशेंट खरीदेगा तो एक कमीशन मंत्री के घर तक जाता है। ये केवल नीचे का लेवल नहीं है, इसमें बड़ी भारी खेल है। एनआरएचएम में बड़ी भारी खेल है, ये अरबों रुपया की खेल है।
और सरकार ने हिदायत दे करके सबको छोड़ दी। जहाँ जांच किया करोड़ों की दवाई लोहिया में पकड़ी गई, कई करोड़ों की दवाई पकड़ी गई। कानपुर रोड पर एक स्टोर है, एक्सपायरी दवा वो जनता को दी नहीं गई, वहीं स्टोर करके और वहीं एक्सपायरी कर दी गई। मंत्री ने केवल हिदायत दिया, न किसी पर एफआईआर हुई, न कोई बर्खास्त हुआ, न कोई कार्रवाई हुई। तो ये सरकार के संज्ञान में अपराध हो रहा है। इस काम के लिए गवर्नमेंट रिस्पांसिबल है और इस ज़िले में कम से कम एक हज़ार झोला छाप डॉक्टर चट्टियों पर बैठे हुए हैं। असली दवा
सरकार यहाँ Hospital है, उस पर किसी बोर्ड का नाम नहीं है, कोई वहाँ पर आ, किसी तरीके की डिग्री लिखी हुई नहीं है। अभी कुछ दिनों पहले जैसा कि विधायक जी कह रहे हैं कि हमने दवा एक्सपायर हो जाती है, अब मैंने पकड़ी थी दोस्तों मऊ जिले के कुएँ में, एक गांव के छोटे से कुएँ में लाखों रुपए की दवा एक्सपायरी जो है वो पड़ी हुई थी। माननीय विधायक जी ने जो कहा, हम बहुत सम्मान करते हैं इनका, इन्होंने बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहा कि नीचे से ऊपर तक कमीशन चलता है।
रिस्पांसिबल आप स्टेट गवर्नमेंट, राज्य सरकार ही इसका संरक्षक है, राज्य सरकार ही इस अपराध की मुखिया है। उसके संज्ञान में हो रहा है, उसके सारे अधिकारी जानते हैं, उसका सीएमओ जानते हैं, उसके सीएमएस जानते हैं। Ballia जिला में 205 डॉक्टर की ज़रूरत है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और नई पीएससी, इन पर 205 डॉक्टर पोस्टेड हैं। पोस्टेड ज़रूरत है, पोस्टेड कितना है? 104। उसमें 40 परसेंट पैंतीस परसेंट छुट्टी पर रहते हैं। छुट्टी मीन्स वो कहीं प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं।
जी जी।
सरकार नहीं जानती है, सरकार के संज्ञान में यह सुनियोजित अपराध हो रहा है जिसको समाज का सबसे पढ़ा लिखा व्यक्ति सरकार से मिलकर कर रहा है।
समाज में जितने भी अपराध हो रहे हैं सरकार की संज्ञान में हो रहे हैं। हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे विधायक जी का, लेकिन <coughs> बहुत दुख होता है दोस्तों कहते हुए कि पूरे Ballia में रोज़ ऐसी घटनाएं होती हैं। सीएमओ साहब सोए हुए हैं। अरे सर, Ballia से कभी रसना भी आ जाया करिए, कभी नगरा भी आ जाया करिए। डीएम मैडम आप भी टाइम निकालिए ना, आप भी टाइम निकालिए, कभी आकर के देखिए कि कितने फर्जी Hospital यहाँ पर चल रहे हैं। इस तरीके से महिलाओं की जान जा रही है। एक बिटिया की जान आज चली गई, चार नगरा में चली गई, एक बेलसरा रोड में चली गई। ये आखिर कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे हम? दोस्तों मैं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel unique news one. बहुत बहुत धन्यवाद।